चलिए स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे सेवेंथ साइंस का चैप्टर मोशन एंड टाइम का क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अब देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन के स्टार्टिंग में हमसे कहा गया है कार का जो odometer है, कार का जो डिस्टेंस नापने वाला मीटर है, वो 8:30 एएम में रीडिंग दिखा रहा है 57,321.0 किलोमीटर। ठीक है, तो कार का odometer हमें यह दिखा रहा है कि कार जो है वो 8:30 एएम तक इतना चल चुका है। ठीक है, तो चलिए इसको यहां पर लिख लेते हैं, लिखते हैं odometer reading at 8:30 AM is equals to 57,321.0 kilometre. ठीक है, अब देखिए कार का जो odometer है वो 8:50 एएम में इतना रीडिंग दिखा रहा है, तो चलिए इसको भी यहां पर लिख लेते हैं, लिखते हैं odometer रीडिंग एट 8:50 एएम जो कि है 57,336.0 किलोमीटर। ठीक है, अब देखिए 8:30 एएम में कार के odometer में जो रीडिंग आ रहा है वो इतना है, 8:50 एएम में कार के odometer में जो रीडिंग आ रहा है वो इतना है। हम इस वाले डिस्टेंस से इस वाले डिस्टेंस को माइनस करके ये पता लगा सकते हैं कि कार ने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया। ठीक है, तो हम डिस्टेंस ट्रैवल को निकालने के लिए कार ने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इस बाद वाले किलोमीटर से इस पहले वाले किलोमीटर को माइनस कर लेंगे। ठीक है, तो हम इससे 57,336.0 किलोमीटर से माइनस करेंगे इस पहले वाले किलोमीटर को जो कि है 57,321.0 किलोमीटर। ठीक है, अब देखिए 0 माइनस 0 तो यहां पर 0 हो जाएगा, 6 माइनस 1 हो जाएगा 5, 3 माइनस 2 हो जाएगा 1, 3 माइनस 3 0 हो जाएगा, 7 माइनस 7 0 हो जाएगा, 5 माइनस 5 0 हो जाएगा। तो यहां पर हमारे पास में आ गया कि कार ने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया है वो डिस्टेंस ट्रेवल किया है 15 किलोमीटर। ठीक है, अब देखिए स्टूडेंट्स, कार जो है 8:30 एएम से 8:50 एएम तक चलता है, इसका मतलब कार जो है वो 20 मिनट्स चलता है। ठीक है, तो चलिए टाइम को भी यहां पर लिख लेते हैं, लिखते हैं जो टाइम टेकन है वो है 8:50 एएम, बाद वाले टाइम से हम पहले वाले टाइम को माइनस करेंगे। ठीक है ना, तो आएगा हमारे पास में इस बाद वाले टाइम से जब हम पहले वाले टाइम को यानी कि 8:50 AM से हम 8:30 AM को माइनस करेंगे तो आएगा 20 मिनट्स, 20 मिनट आएगा ना, क्योंकि 8:30 से 8:50 तक 20 मिनट होता है ना। तो टाइम टेकन हमारे पास में आ गया 20 मिनट, ठीक है। चलिए अब हम स्पीड निकालते हैं, है ना। अब हम निकालेंगे स्पीड। अब देखिए हमें पता है कि जो स्पीड होता है वो होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है। अब देखिए डिस्टेंस हमारे पास में है 15 किलोमीटर, तो डिस्टेंस की जगह पर आएगा 15 किलोमीटर, ठीक है। एंड टाइम हमारे पास में है 20 मिनट्स, तो नीचे आएगा 20 मिनट्स, है ना। अब देखिए स्टूडेंट्स, ऊपर 15 है नीचे 20 है, ये दोनों ही नंबर्स 5 से डिवाइड हो सकते हैं। तो चलिए इन दोनों नंबर्स को 5 से डिवाइड करते हैं। 5 थ्री जा होता है 15, 5 फोर जा होता है 20, ठीक है। तो हमारे पास में आ गया three upon four kilometre per minute, ठीक है ना। अब हम 4 से ना 3 को डिवाइड करेंगे, ठीक है। हम 4 से 3 को डिवाइड करेंगे, ठीक है। अब देखिए 3 तो डिवाइड होगा नहीं, तो हम पॉइंट लगा करके 0 लगाएँगे तो यहां पर पॉइंट लग जाएगा, ठीक है। अब देखिए 4 सेवन जा होता है 28, माइनस करने पर बचेगा 0, क्योंकि पॉइंट लग चुका है तो यहां पर एक और 0 हम ले सकते हैं, एक और 0 यहां पर मुफ्त होता है तो ये 0 नीचे आ जाएगा। 4 5 जा होता है 20, तो माइनस करने पर बचेगा 0, तो जब हम 4 से 3 को डिवाइड करेंगे तो आएगा 0.75, तो हमारे पास में आएगा 0.75। यहां पर पॉइंट है, इसके आगे कोई भी नंबर नहीं है तो लगाएंगे 0, तो हमारा स्पीड आ गया 0.75 किलोमीटर पर मिनट। चलिए हम स्पीड को ना किलोमीटर पर आवर में भी निकालते हैं, ठीक है। तो हम स्पीड को किलोमीटर पर आवर में निकालने जा रहे हैं। हाँ, अब देखिए यहां पर, यहां पर फोकस करना है आपने, ठीक है। यहां पर हमारे पास में स्पीड है three upon four kilometre per minute, है ना। यहां पर, यहां पर हमारे पास में स्पीड है three upon four kilometre per minute. अब हमने इस मिनट को ना आवर में कन्वर्ट करना है, क्योंकि हमने स्पीड को किलोमीटर पर आवर में निकालना है, तो हम इस मिनट को आवर में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। मिनट को आवर में कन्वर्ट करने के लिए हम जो भी नीचे नंबर होगा उसे हम 60 से डिवाइड करेंगे, ठीक है। देखिए यहां पर नीचे 4 है तो हम 4 को 60 से डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास में हो जाएगा three upon four upon sixty, है ना। हमने नीचे वाले नंबर को 60 से डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो हमारा किलोमीटर पर मिनट हो जाएगा किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो याद रखना है नीचे वाले नंबर को 60 से डिवाइड करने पर ये जो मिनट है ये आवर में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा स्पीड किलोमीटर पर आवर में आएगा।
अब हम इस नीचे वाले नंबर को ना रेसिप्रोकल करके ऊपर वाले नंबर के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए ऊपर है थ्री, ऊपर थ्री है, नीचे हमारे पास में है फोर अपॉन सिक्सटी। हम इसका उल्टा करके थ्री के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो फोर अपॉन सिक्सटी का उल्टा हो जाएगा सिक्सटी अपॉन फोर। तो हमने नीचे वाले को उल्टा करके थ्री के साथ में ऊपर वाले नंबर के साथ में मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। एंड आगे यहां पर हमारे पास में किलोमीटर पर आवर तो है ही ना। अब देखिए फोर से हम सिक्सटी को डिवाइड करेंगे तो आएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन थ्री जा होता है फोर्टी फाइव, तो हमारे पास में आ गया फोर्टी फाइव किलोमीटर पर आवर। तो हमारे पास में आ गया यहां पर फोर्टी फाइव किलोमीटर पर आवर। तो देखिए हमारा जो स्पीड है कार का वो यहां पर किलोमीटर पर आवर में आ गया 45 किलोमीटर पर आवर। तो ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर।